अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome to this tutorial. इस ट्यूटोरियल में मैं आपको बताऊंगा कि Microsoft Access 2016 को कैसे स्टार्ट करना है। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो बिल्कुल बिगनर्स हैं और जिनको एटलीस्ट माइक्रोसॉफ्ट के बारे में, Access के बारे में अभी तक कुछ पता नहीं है, उन्होंने जस्ट डाउनलोड किया है और उसको स्टार्ट करना चाहते हैं। तो इस वीडियो में जो हमारा आउटकम होगा वो ये होगा कि हम इस चीज़ को लर्न करेंगे कि Microsoft Access होता क्या है, इसके थ्रू हम क्या चीज़ें अचीव कर सकते हैं और फिर इसके वेरियस एलिमेंट्स जैसे उसके टेबल, Queries वगैरह हो गई, Forms, तो ये सब चीज़ें हम आगे जाके सीखेंगे। तो let's start this tutorial. So इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक छोटा क्विक ओवरव्यू देता हूँ कि बेसिकली इसको यूज़ करते हुए हम क्या चीज़ें अचीव कर सकते हैं। सो फॉर Example मैंने अभी प्री क्रिएटेड जो हैं पहले से बने हुए एक tables वगैरह उठाए हैं, तो मैं आपको एक Example के तौर पे आपको दिखाता हूँ कि क्या हो सकता है। फॉर Example मेरे पास ये दो tables पड़े हैं। फॉर Example कॉन्ट्रैक्ट टेबल, इसको डबल क्लिक किया मैंने और ये ओपन हो गया। इसमें हम देख सकते हैं कि हमारे पास वेरियस फील्ड्स हैं। तो सबसे पहले फील्ड्स क्या होती हैं, तो जितने भी ये कॉलम्स हैं जहाँ पे ये हेडिंग है contract number, customer ID, contract amount, तो ये सब फील्ड्स हैं, पूरा कॉलम फील्ड्स है। तो हमारे पास अभी कितनी फील्ड्स हैं, थ्री फोर फाइव फील्ड्स हैं टोटल अभी इस टेबल के अंदर। तो हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट का टेबल है जिसमें कॉन्ट्रैक्ट नंबर दिए गए हैं, कस्टमर की आईडी दी गई है। तो इस टेबल की जो प्राइमरी की है, प्राइमरी की बेसिकली एक यूनिक नंबर या एक यूनिक आईडी होती है जो एक हम रिकॉर्ड को देते हैं ताकि हम उसको उसके थ्रू आइडेंटिफाई कर सकें। फॉर Example हमारे पास, मैं चले आपको नेक्स्ट टेबल में देता हूँ। जैसे हमारे पास ये कस्टमर का टेबल है, तो हम इसमें देखते हैं कि हमारे पास कस्टमर की आईडीज़ पड़ी हुई हैं और हमारे यहाँ पे फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है। तो हमारे पास इस रिकॉर्ड में ये भी हो सकता है कि कस्टमर के ऐसे नाम आए जिसमें फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोनों का सेम हो। फॉर Example मेरा नाम ले लीजिए अली हसन, तो ऐसे भी इंस्टेंस आ सकता है कि जैसे दो इंस्टेंस हों, यानी दो कस्टमर्स हों जिनका नाम अली हसन हो, तो how do we you know identify them कि कौन से हैं और कैसे उनको डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो उसके लिए हम एक यूनिक नंबर सेट कर देते हैं जो कि यूनिक टू that customer होता है और वो होती है उसकी प्राइमरी की। तो इस टेबल में इसकी प्राइमरी की है ये कस्टमर आईडी, जो कि हर कस्टमर को एक यूनिक नंबर दिया गया है। सिमिलरली ये हमारे पास एक टेबल कॉन्ट्रैक्ट जिसको हमने अभी देखा है, कॉन्ट्रैक्ट का टेबल था हमारे पास जिसके अंदर उसका कॉन्ट्रैक्ट नंबर, कस्टमर आईडी और सिमिलरली एक कस्टमर का टेबल है जिसमें उसकी वेरियस फील्ड्स हैं like company, first name, telephone, city, state etcetera etcetera. तो ये दो tables हमारे पास हैं। तो इसकी एक ओवरव्यू अगर देखें या लुक देखी जाए तो ये एक एक्सेल शीट की तरह दे रही है, लेकिन इसमें फंक्शनैलिटी बहुत है, वो हम देखेंगे। तो ये हमारे पास बेसिकली tables हैं।
तो दूसरी चीज़ या दूसरा एलिमेंट जो इसका हम देखना है वो होते हैं इसकी Queries. तो Queries फॉर Example हमारे पास ये टेबल है और हम ये कॉन्ट्रैक्ट का टेबल देखते हैं, इसमें कॉन्ट्रैक्ट नंबर है, कस्टमर की आईडी है, लेकिन इसका फर्स्ट नेम नहीं है, लास्ट नेम नहीं है। तो हम चाहते हैं एक कस्टमाइज टेबल बनाएं और उसमें क्या हो कि एक तो कॉन्ट्रैक्ट नंबर आ जाए, ठीक है, उसके बाद उस जो कस्टमर है उसका फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और उसका टेलीफोन। हमने सिर्फ फॉर Example हमने एक एजेंट बिठाना है ताकि वो उनको कॉल करके बताए कि हमारी जो वेरियस प्रमोशन है हमने वो करनी है। तो हमारे पास जो टेबल है हम पहले इसको देखेंगे, फर्स्ट नेम निकालेंगे, लास्ट नेम निकालेंगे। तो उससे बेहतर यह है कि हम एक क्यूरी डिज़ाइन करें, उसमें जो जो चीज़ें हमें, जितने भी हमारे पास tables हैं उनमें से जो चीज़ें चाहिए वो उसको कस्टमाइज तरीके से हमें शो करेगा। फॉर Example मैंने अभी एक पहले से क्यूरी बना के रखी है जस्ट टू शो यू कि ये होती क्या है। तो ये है Queries, इसको मैंने नाम दिया है contract with name and email. अगर मैं इसको डबल क्लिक करूँ तो हमारे पास ये टेबल खुल जाएगा जिसमें सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट नंबर है, फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है, और जो जो चीज़ें मैंने सेलेक्ट की हैं या जो चीज़ें मैं चाहता हूँ it is showing only those values. So this is what basically query does. And उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं Forms आ जाते हैं, इसका जो नेक्स्ट एलिमेंट है। फॉर Example अब मैं ये कॉन्ट्रैक्ट के टेबल में जा रहा हूँ, मैंने इसके अंदर एक नई एंट्री देनी है, तो मुझे इसके नीचे जाकर एक तरीका तो ये है कि मैं मैनुअली यहाँ जाके एंट्रीज दूँ और यहाँ सेव कर दूँ, लेकिन ये बहुत ही बोरिंग तरीका भी और बहुत ही बैकवर्ड तरीका भी है। तो इसको टैकल करने के लिए हमारे पास Forms आते हैं। तो Forms ही मैंने पहले बना के रखा हुआ है, मैं आपको फर्दर बताऊंगा कि इसको कैसे न्यू तरीके से क्रिएट करते हैं, लेकिन फ़िलहाल के लिए जो मैंने कॉन्ट्रैक्ट का फॉर्म बनाया है उसको मैं डबल क्लिक करूंगा तो it basically gives you a representation या विजुअलाइजेशन ऑफ एंटरिंग और एडिटिंग योर डाटा। आपको एक नाइस अच्छी प्रेजेंटेशन देता है जहाँ पे आप जो जो फील्ड्स आपके टेबल में हैं वो आपको पूरे यहाँ पे जो फील्ड्स हैं दे देता है और आपने इसके अंदर वैल्यूज एंटर करनी है और सेव करनी है। तो अगर देखा जाए तो ये 1654 इसने कुछ डाटा शुरू से ही पिक किया, तो ये कौन सा डाटा है 1654। अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट में जाके देखूँ तो 1654 इसने यहाँ से फर्स्ट एंट्री उठा के उसने हमें शो कर दी है इसके अंदर। ये आप नीचे देखेंगे तो ये आपको दिखा रहा है 1 of 65, which means 65 is total number of records and it is showing me the first one. So this icon, if I click on it, it will take me to the first record, जो कि मैं अभी उसी के ऊपर मौजूद हूँ। मैं इसके ऊपर मैनुअली भी एंटर कर सकता हूँ कि take me to the 60th record और व्हाटएवर। उसके बाद ये है, ये मुझे लेके जाएगा नेक्स्ट, यानी अगर मैं फर्स्ट पे हूँ, अगर मैं इसको क्लिक करूँगा तो ये मुझे रिकॉर्ड नंबर 2 पे ले जाएगा। सिमिलरली जो ये एरो है लास्ट रिकॉर्ड, अगर मैं इसको क्लिक करूँगा तो ये मुझे नंबर 65 पे ले जाएगा और इसी तरह ये नंबर फर्स्ट पे ले जाएगा। अब मैंने एक न्यू रिकॉर्ड डालना है, न्यू एंट्री डालनी है, तो this is the icon new blank record, इसको मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पे मैं कुछ भी डाल सकता हूँ, फॉर Example 6565 कस्टमर आईडी मैं देख सकता हूँ 256 और अमाउंट समथिंग 85,000, साइनिंग डेट, ये हल्का सा कैलेंडर है, इसको मैं क्लिक करता हूँ और I input whatever, ठीक हो गया। उसके बाद यहाँ से मैं फिर यहाँ से नेक्स्ट रिकॉर्ड पे नेक्स्ट रिकॉर्ड कर दें या जो भी कर दें, अगर आपने अलग करना है दूसरा कर दें, नहीं तो आपने इनपुट दे दिया। उसके बाद आपने क्या करना है, इस टेबल को क्लोज़ करना है। ठीक हो गया। और आपने सारे टेबल क्लोज़ करने हैं। जैसे आप दोबारा खोलेंगे तो ये जो चेंज है आपको विजिबल होगा। अब मैं दोबारा से कॉन्ट्रैक्ट टेबल खोलता हूँ and if I go at the bottom I can see कि मेरा रिकॉर्ड ऐड हो चुका है। तो this is what basically form does. So tables होते हैं हमारे पास जिसमें हम डेटाबेस स्टोर करते हैं, अपने फील्ड्स वगैरह स्टोर करते हैं। उसके बाद Queries होती हैं। Queries क्या करती हैं कि हमें स्पेसिफाइड डाटा जो फील्ड्स हमें रिक्वायर्ड होती हैं, हमारे पास थ्री फोर अप टू टेन ये जितने भी tables हों उनमें से जो हमारे पास स्पेसिफिक या रिक्वायर्ड फील्ड्स होती हैं हमें, वो हमें एक कस्टमाइज व्यू दे देता है। उसके बाद हमारे पास Forms होते हैं। Forms भी हमारे पास हमें जो है एडिट डाटा को एंटर करने के लिए, एडिट करने के लिए, डिलीट करने के लिए वो यूज़ होते हैं। और एक और चीज़ भी है, रिपोर्ट्स होती हैं जो कि बेसिकली होती Queries की तरह ही हैं, लेकिन वो एक अच्छी रिप्रेजेंटेशन होती है ताकि हम उसको यूज़ कर सकें, उसका प्रिंट आउट निकालने में, वो हम फिर फर्दर Tutorials में देखेंगे। तो फ़िलहाल इस पार्ट में बेसिकली मैं आपको बताना चाह रहा था कि ये एक्चुअली Access के थ्रू कर क्या सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम क्या करेंगे, उसमें देखेंगे टेबल बनाते कैसे हैं, Forms क्रिएट कैसे करते हैं, Queries वगैरह कैसे क्रिएट करते हैं। So let's just move to next part. So इस पार्ट में हमने देखना है कि कैसे टेबल न्यू बनाते हैं Microsoft Access 2016 में। सो, हम जाएंगे फाइल में न्यू करेंगे, न्यू करने के बाद हम एक ब्लैंक पे क्लिक करेंगे। अदरवाइज़ अगर हम कोई टेम्पलेट उठाना चाहते हैं तो सिक्सटीन Access 2016 में हमारे पास प्री डिफाइंड टेम्पलेट्स भी हैं जो कि हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन for the time being we are gonna create a blank desktop database and we gonna if you want to change the name you can change the name, or otherwise you can just click create and it will create the database for you. So as you can see, इसने इनिशियली हमें दो चीज़ें दी हैं, एक आईडी और आगे उसने कहा है क्लिक टू ऐड, जो भी आपने फील्ड देनी है। सो, इस टेबल का नाम भी अभी टेबल वन है। फॉर Example आईडी, उसने आईडी पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये देखिए डाटा टाइप मुझे दे रहा है ऑटो नंबर। ऑटो नंबर में क्या है कि इसकी अगर डिस्क्रिप्शन पढ़ें तो data types control the type of data that a field source such as integer. तो आपने जो भी देनी है, जो भी फील्ड देनी है, फॉर Example आप नेम देंगे तो उसकी शॉर्ट लेंथ या उसकी मैं आपको टाइप बताऊंगा, लेकिन आईडी में ऑटो नंबर क्या करता है कि जब मैं नेक्स्ट रिकॉर्ड एंटर करूंगा तो ये ऑटोमेटिकली वन है अगर, तो two three four five auto number इसको दे, देता जाएगा। जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि ये इसकी प्राइमरी की भी है, यानी ये इसकी यूनिक होगी, ये चीज़ या ये नंबर्स रिपीट नहीं होंगे।
फॉर Example यहाँ पे उसने क्या क्लिक टू ऐड, यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो पहले पूछेगा इसकी टाइप क्या है। हम कहते हैं कि इसको लेट्स से शॉर्ट टेक्स्ट कर देते हैं, ठीक है, और इसका हम इसके फील्ड का जो टाइटल है वो कर देते हैं, हम देते हैं फर्स्ट नेम, अंडरस्टैंड। सेकंड हम दे देते हैं फिर से शॉर्ट टेक्स्ट, इसका हम दे देते हैं लेट्स से लास्ट नेम। उसके बाद हम फिर से इसका जो है शॉर्ट टेक्स्ट दे के इसका देते हैं ईमेल, और हम इसको यहाँ पे दे देते हैं नंबर, और इसका दे देते हैं टेलीफोन। अंडरस्टैंड। हमारे पास अभी फ़िलहाल के लिए ये चीज़ें बहुत हैं। तो ये बेसिक हमारा एक टेबल का स्ट्रक्चर है, ये बन चुका है। तो इसको अगर हम यहाँ से क्रॉस करेंगे तो ये हमें पूछेगा do you want to save changes, हम कहेंगे यस टेबल वन। तो पूछेगा टेबल का नाम क्या, तो हम अभी दे सकते हैं फॉर Example हम दे सकते हैं इसको यहाँ पे लेट्स से स्टूडेंट दे देते हैं, स्टूडेंट। इसको ओके करेंगे तो यहाँ पे देखिएगा एक टेबल हमारे पास क्रिएट हो चुका है। डबल क्लिक करें तो ये वही फील्ड्स जो हमने डाली थी वो इसके अंदर एंटर हो चुकी हैं। अब देखिए मैं फर्स्ट नेम पे अगर क्लिक करता हूँ, या फर्स्ट नेम या लास्ट नेम, तो यहाँ पे मैं इसकी वैल्यू दे सकता हूँ। तो यहाँ पे टेबल का जो है एक आ रहा है होम के अंदर है व्यू, यहाँ पे टैब्स में होम क्रिएट, आपको होम में आना है और यहाँ पे व्यू आपको दे रहा है। अगर आप इसके ड्रॉप डाउन में जाएं तो आपको देख, खास देख सकते हैं कि एक डाटा शीट व्यू है या एक डिज़ाइन व्यू भी है। अगर मैं डिज़ाइन व्यू में जाता हूँ इस टेबल की, तो यहाँ से मैं आके चेंज भी कर सकता हूँ, यानी कि आईडी है, अगर मैं इसका डाटा टाइप चेंज करना चाहता हूँ वो भी कर सकता हूँ, ईमेल टेलीफोन नंबर का भी चेंज मैं कर सकता हूँ। तो अब ये आपको यहाँ पे की नज़र आ रही है, ये की क्या है, ये है प्राइमरी की, यानी अभी फ़िलहाल हमारी आईडी जो है प्राइमरी की है, यानी this is the unique and it can not repeat and it is use to identify various records in this table. ये हम बाद में इसको चेंज भी कर सकते हैं। So this is how you switch to the views. हम वापस चलते हैं डाटा शीट व्यू में, तो ये एक हमारा टेबल बन चुका है। अब हमने इसके अंदर रिकॉर्ड को एंटर करना है। उसको एंटर करने के लिए मैंने आपको जैसे पिछले ट्यूटोरियल में या पिछले पार्ट में बताया था कि हम मैनुअली जाके इसको एंटर कर सकते हैं, लेकिन इस चीज़ के लिए Microsoft Access 2016 ने हमें दिए हैं Forms जिसके थ्रू हम डाटा एंटर कर सकते हैं। सो, अगर हम जाएं यहाँ पे इस टैब में जो है क्रिएट का, इसमें हम जाके देखेंगे कि there are various options, we can create tables, queries, forms etcetera and reports. For the timing हमने एक फॉर्म क्रिएट करना है, तो फॉर्म क्रिएट करने के लिए भी हमारे पास बहुत से तरीके हैं, लेकिन फ़िलहाल हम जाएंगे फॉर्म विजिट से, जो कि एक बहुत क्विक और इजी तरीका है, and we gonna stick to this for the time being. Okay, so let's click form wizard.
इस पर क्लिक करेंगे तो हमें एक ये ऑप्शन देगा। तो सबसे पहले हमें ऊपर यहाँ से टेबल सेलेक्ट करना है कि जिस टेबल के आप फॉर्म बनाना चाहते हैं। तो अभी फ़िलहाल हमारे पास एक ही टेबल है तो ड्रॉप डाउन में एक ऑप्शन आ रहा है, तो हम उसी को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद वो हमसे पूछेगा कि आप उस फॉर्म में क्या क्या चीज़ें, कौन कौन सी फील्ड्स एंटर करना चाहते हैं जिनको आपने एडिट डिलीट वगैरह करना है। तो हम एक, एक हम जो सा है एक एक करके भी डाल सकते हैं कि हमें ये तीन चीज़ें चाहिए, ये दो चीज़ें नहीं चाहिए, या हम ये जो डबल एरो है इसको क्लिक करेंगे तो ये सारी फील्ड्स इसके अंदर आ जाएंगी। सिमिलरली इसको क्लिक करेंगे तो ये सारी चीज़ें वापस चली जाएंगी। So we gonna add all of the fields in our form and hit next, and then it's gonna ask कि उसका जो स्ट्रक्चर है किस तरह हो, कॉलम हो, टैब्स हो, डाटा शीट्स हो, जस्टिफाइड हो। So for example for the timing हम कॉलम ही इसको रहने देंगे कि एक के नीचे एक लाइन वाइज वो फील्ड्स आती रहें। नेक्स्ट करें और ये हमसे पूछेगा कि इसका नाम क्या है, हम उसका स्टूडेंट ही रहने देंगे क्योंकि वो उसके साथ डिनोट करता है। और नीचे वो कह रहा है कि open the form to view, और यानी कि जैसे हम इसको फिनिश करेंगे तो वो हमें एक फॉर्म ओपन कर देगा जो हमने क्रिएट किया। तो उसको फिनिश करें तो ये हमारे पास फॉर्म आ चुका है। ये अंडर Forms के अंडर हमारे पास ये पड़ा हुआ है और ये फॉर्म का स्ट्रक्चर है कि वो वो ये आईडी, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम क्या है, ये वही फील्ड्स हैं जो हमने अपने टेबल में क्रिएट किए हैं, वही Forms में है। फॉर Example ये आईडी को हम एज it is रहने देते हैं, फर्स्ट नेम हम डालते हैं let's say Ali, last name Hasan, और जो है इसका ईमेल anything at Gmail dot com, और टेलीफोन let's say कुछ भी यहाँ पे इनपुट करके इसको हम करते हैं जी यहाँ से नेक्स्ट रिकॉर्ड। अगर हमने ओके, सो इसने कहा the value you enter isn't valid for this field. For example you may have entered text in a numeric field. तो हमने यहाँ पे कुछ गड़बड़ की है। अच्छा, हम सबसे पहले जो है इस फॉर्म को क्रॉस करते हैं। ओके, वो हमें नहीं करने दे रहा क्योंकि हमारे पास डाटा टाइप जो है वो मिसमैच हो रही है, तो हम इसको न्यू रिकॉर्ड करते हैं। तो हम बेशक इसको यहाँ से डिलीट करते हैं और इसको भी हम वापस जाते हैं, वापस करते हैं, वापस करते हैं। तो हम जो है इसके बाद इसको यहाँ से न्यू करते हैं ताकि ये रीसेट हो जाए। इसको यहाँ से क्लोज़ करते हैं और फिर हम यहाँ से जाते हैं इसके डिज़ाइन व्यू में। तो ये चूँकि हमने यहाँ पे एक नंबर सेट किया था, तो हम यहाँ पे जाके देखते हैं कि हमें कोई और ऑप्शन यहाँ पे मिल रहा है कि नहीं। तो हम यहाँ पे जाके नंबर चूँकि वो one two three like that होता है, तो हम यहाँ पे एक शॉर्ट टेक्स्ट भी दे देते हैं। तो यहाँ जाने के बाद हम इसको क्या करते हैं, यहाँ से क्रॉस करते हैं। इसको ना आस्क के आपने सेव करना है या नहीं, हम इसको सेव कर देंगे। ठीक है जी, अब दोबारा से इस टेबल को ओपन करते हैं और हम यहाँ स्टूडेंट के फॉर्म में जाते हैं। तो ये क्योंकि डाटा हमने वो एंटर किया था तो इसलिए वो पहले से उठा रहा है, उसने वो ऐड कर दिया था। तो फॉर Example इसको हम बाद में सेट कर लेंगे। हम यहाँ पे एक न्यू डाटा एंटर करते हैं ये यहाँ से इसको न्यू ब्लैंक रिकॉर्ड एंटर करते हैं। फर्स्ट नेम हम दे देते हैं अली, नेक्स्ट देते हैं हसन, ईमेल देते हैं A B C at Gmail dot com, उसके बाद टेलीफोन दे देते हैं zero three zero zero two zero two zero one, ठीक है जी। और इसके बाद हम इसको नेक्स्ट रिकॉर्ड करते हैं। कुछ अगर नेक्स्ट रिकॉर्ड एंटर करना है तो वेल एंड गुड, अदरवाइज़ इसको यहाँ से क्रॉस करें। और अभी देखिएगा कि वो रिकॉर्ड यहाँ पे शो नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि अभी वो टेबल पहले से खुला हुआ है। हमने इसको यहाँ से क्लोज करना है, टेबल क्लोज्ड। अब हमने वो टेबल दोबारा से खोलना है तो हमें वो रिकॉर्ड शो करेगा, first and second record. So this is how we enter data in the forms using Microsoft Access. And for example ये था हमारा Forms. अब मैं जाता हूँ इसकी रिपोर्ट्स की तरफ कि रिपोर्ट सॉरी इसकी Queries की तरफ। Queries कैसे बनाते हैं? आपको मैंने पहले बताया था कि Queries बनाने का मकसद ये होता है कि किसी भी टेबल के, बेशक एक टेबल है या मैनी tables हैं, you have to select, you want to select some specific fields and make a customize table जिसमें सिर्फ वही फील्ड्स शो हों, तो उसके लिए आप Queries बनाते हैं। तो आप दोबारा से क्रिएट में जाएंगे, क्यूरी का जो डिज़ाइन है आप उसमें जाएंगे, क्यूरी बन सकती है लेकिन हम फ़िलहाल क्यूरी विजिट करेंगे। तो इससे हमें पूछेगा कि ये थोड़े से वेरियस ऑप्शंस दे रहे हैं, हम अभी सिंपल क्यूरी विजिट पे रहेंगे। ओके, तो ये पूछेगा कि किस टेबल की आपने क्यूरी बनानी है। तो हम अभी एक ही टेबल है तो उसी की रहेंगे। और वो ये पूछ रहा है कि इसमें क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, तो हम सारी चीज़ें भी ले सकते हैं लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो हमें वो एक कस्टमाइज चाहिए। हम कहते हैं सिर्फ उसकी आईडी हो और उसका फर्स्ट नेम हो और उसका ईमेल हो, ये तीन चीज़ें आए। फर्स्ट नेम नेक्स्ट करेंगे, वो पूछेगा इसका नाम क्या देना, हम कहेंगे it's okay student query looks good, हम इसको फिनिश करेंगे। तो ये हमें देखिए अब ने अब उसने इस स्टूडेंट टेबल में से क्या क्या उठाया है, फर्स्ट नेम उठाया है, आईडी, फर्स्ट नेम और ईमेल उठाया है, आईडी, फर्स्ट नेम और ईमेल उठाया है, बाकी चीज़ें स्किप कर दी हैं। तो अगर हम इसको बंद करें, ये हमारे पास टेबल है। तो अब हम चाहते हैं कि हमारे पास सिर्फ ये जो एक्स्ट्रा फील्ड्स हैं ये शो ना हो, टेबल हमारा इंटैक्ट ही रहे, सेव रहे और ये चीज़ें सेव ना रहें। तो हम इसको क्या करेंगे, स्टूडेंट क्यूरी पे करेंगे तो सिर्फ उसमें वो स्पेसिफाइड फील्ड शो करवाएगा। सो, इस ट्यूटोरियल में हमने देखा कि कैसे हम Access को यूज़ करते हुए वेरियस फंक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं, tables बना सकते हैं, उस tables में डाटा एंटर करने के लिए हम फॉर्म इस्तेमाल कर सकते हैं, फिर हम एक you know customise इसका व्यू लेने के लिए हम Queries बना सकते हैं। तो आज के ट्यूटोरियल में सिर्फ इतना ही। हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में मिलेंगे जिसमें हम इसको मज़ीद एक्सप्लोर करेंगे और इसके वेरियस एलिमेंट्स और इसके वेरियस प्रोसीजर्स पे बात करेंगे। So I hope you like this video. Stay tuned for the next tutorial. Bye.